राजानी रायपूर में गौत असकर खरोरा से एक ट्रक में दस गाय को कतल खाना ले जा रहे थी तभी बजरंगदल, विश्वे हिंदू परिशद और भास्पा की कारकारताओं ने ट्रक को पकड़ लिया उसमें नौ गाय मरी हुई थी और एक गाय जीवी थी कारकारताओं ने कड़ी मशकत के बाद गायों को नीचे उतारा और पुलिस को सूचना थी ट्रक चालक और कंड़क्टर को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है वही भास्पा इवा मोर्शा के मंत्री प्रिंस सिंग परमार ने बताया कि 36 गड में बिते 3 सालों में गौत तसकर बढ़ गई है यहां से गायों की खुलियाम तसकरी मराष्ट और हैदराबाद के लिए हो रही है कई बार तसकरों को पकड़ा तो गया लेकिन सक्त करवाई नहीं होने से तसकरों के होसले बुलंध होते जा रहे हैं उन्होंने सीधे तोर पर राजसरकार को ही इसके लिए दोशी ठेराया है इसमें सभी दुधारू गाय थी जिनकी संख्या 10 है और उनमें से मातर एक जिवी थै और 9 गववन्स की मृत्यू हो गई है जो की प्रेगनेंट थी जो की पेट से थी ऐसी 9 गववन्सों की हत्या कर दी गई है लेकिन जो लगातार जो गववन्स तसकरी है जो 36 गड़ में लगातार गववन्स तसकरी जो बढ़ती जा रही है इसे पूरू में अभी कुछ दिन महीना दिन भी नहीं हुआ है तीन गव माताओं की जो निर्मम हत्या की गई थी जो की उल्ला थाना छेतर का मामला है इस पे भी कोई लगातार जो कारवाई है पुलिस प्रसासन अपनी कारवाई कर रही है लेकिन इन चीजों पर रोक नहीं लग रहा है इन चीजों में आप देख रहे हैं सामने है आपके ये ट्रक इस पर विफल है इस पर और जानकारी के लिए 36 गर से स्टेटेटर सरुप भटचार जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर है सरुप आए दिन 36 गर में गव तसकरी का मामला देखने को मिल रहा है बीजेबी लगतार सरकार पर आरोप लगा रही है कि सरकार इस पर कोई कारवाही नहीं कर रही है इस पर क्या कुछ कहेंगे लेकिन उसके बावजूर भी देखा जा रहा है कि सबसे ज्यादा जो गौससकर्य है वो महराज की और कट्ञा खाना है, उससे तरब गौससकर को ले आ जाता है Speech. आक ले जाकर वहां पर यहां कस्याम किया जाता है और उस जर्फी गाय में से 9 मौत हो चुकी थी और और सभी गाय प्रेगिनेंट भी थी मतलब होती गाय थी और उस पर कारवाई जब हुई जो त्रस्ट कालक और वाहन के जो कंडेक्टर है उसको भी गिरफतार किया गया हाला कि पुलिस का कहना यह है कि पुस्ताज गड़ी प और और पर 111 कर रहे हैं जाना होगा जैसी कि दूसरे मामनों में काफ हला संग्यान लिया तो इस तरह से बहुत सारे काम कर तो रही है लेकिन सबसे बड़ी बाद जो होती है कि गौव की रख्षा करना जब तक नहीं होगी तक गौबर नहीं हो सकता और गौबर नहीं होगा तो आयका सोद्धी कम हो जाएगा तो इस तरह से नहीं देखा जाए तो सरकार को अब सबसे ज़्यादा जो ध्यान है गौवत असकरी के मामले को लेकर देना चाहिए ताकि गौवत असकरों को कड़ी से कड़ी सजा हो और ताकि बहुत दुबारा इस तरह के कोई काम ना करे